नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अभीशेक सागर है और इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ बाते शेयर करूंगा और आपको कुछ एक गाइड भी दूँगा ये वीडियो लैप्टॉप से रिलेटेड होने वाली है और कुछ जो गलत चीजें यूट्यूब पर हो रही हैं उ उसने मुझसे कहा कि आपको हमें एक लैप्टॉप देंगे और ये चोटा लैप्टॉप होगा और इसका पॉजिटिव रिवियो आपको करना है यह जो लैप्टॉप इतना चोटा सा लैप्टॉप है एक्टम का प्रोसेसर है उसमें और बोलते हैं कि दुनिया का सबसे चो और वो रिव्यूज हम वही करते हैं जो हमें ठीक लगता है अगर ठीक लगता तो ठीक बताते हैं खराब लगता है तो खराब बताते हैं तो मैंने देखा उस लैप्टॉप को और हलाकि वो लैप्टॉप काफी पुराना है साल भर साल से भी ज़्यादा पुराना है वो और गटिया लैप्टॉप है उस प्राइस में उस लैप्टॉप का प्राइस लगभग इंडिया आते पैंतिस हजार तक पढ़ जाता है चालिस भी पढ़ सकता है पांसो डॉलर कुछ लिखे हैं वाँ पर लेकिन एक्स्ट्रा चार्जर अगरा डिलने के बाद पैंतिस हजार तक हो जाता है वह पैंतिस चालिस पढ़ सकता है कोई वो उसमें दो बात नहीं है इतना महंगा है वह ठीक है मैंने देखा यह अब है dai विव्श माना कर दिया मैंने बोला मैं इसका पॉसिटिव रिवियु क्या मैं इसकी नहीं नहीं है खराब की चीज है क्यों रिविव करने मैं मना कर दिया है कि अभी मैं देखता हूँ कि बहुत सारे यूट्यूबह और कुछ एक पर टिक्लर यूट्यूबर है जो उसका एकदम positive review दे रहा है तो वो एक paid review था और उसके लिए उनको पैसे दिये गए थे कि आप इस laptop की बारे में सिर्फ अच्छी अच्छी बाते बताए यार चंद पैसो के लिए भगवान ने तुमको कितना दिया है कितना विश्वास दिया है लोगों का और सिर्फ कुछ पैसो के लिए आप बिक गए आप paid है आपको पैसे दिये गए मतलब एक laptop और कुछ पैसो के लिए बिक गए आप ये चीज बहुत खराब लगती है और वो भी वो इनसान जो दूसरों को बोलता है कि आप बिक गए बहुत जितने भी यूटीबर है उस इंसान ने कि आप बिक गए जबकि वो इनसान भी खुद बिका हुआ है उसने इतने से पैसो के लिए और एक छोटे से laptop के लिए आपको आपके विश्वास को पूरे चैनल को अपने को अपने नाम को बेच दिया मैं फिर से बोल रहा हूँ बेच दिया अब मैं आपको बताऊंगा कि 35,000 रुपे में कैसा laptop आ सकता है अगर आपके पास पैसे नहीं है और मैं आपको बताऊं दो लोगों ने वो laptop खरीद लिया मेरे पास उन्होंने mail किया सर हमने गलती से वो खरीद दिया आप refund वगएरा करा रहे हैं हम क्या करा रहे हैं वो laptop हमने ऐसे ऐसे ले लिया है मैंने बोला तुम लुट गए तुम लुट गए 30,000 में लुट गए तुम तुमारे पैसे चले गए अब नहीं आएंगे वो जो भी है गए पैसे आप लोगों के जाएंगे पैसे मैं क्या कर सकता हूँ इसलिए जल्दी वीडियो बना रहा हूँ तो आप मेरे पास question आरता सर, programming के लिए, hacking के लिए, video editing के लिए game खिलने के लिए कौन सा laptop हम खरीदे अगर आपका budget मैं बताऊँगा मैं हम सिर्फ दूसरों पर उंगली नहीं उठाते solution भी बताते है solution मैं बताऊँगा laptop का मैं भी काफी शौकीन हूँ और तरह तरह के laptops चलाए है तो अगर आपका budget 35,000 रुपे है 35-37,000 रुपे तो देखो यह एक 37,000 रुपे का laptop है इसमें i3 का processor है 3.5 GHz का processor इसमें इसमें 4 GB RAM है 1 TB की इसमें hard disk है चीक है? और यह 15 इंच का है बस इसका size ज्यादा और बहुत पतला है ज्यादा मोटा नहीं है बहुत पतला है, बहुत lightweight है ज्यादा heavy नहीं है और इससे आप वो वो कर सकते हो जो उस छोटे से laptop से 3-4 भी attach कर दोगे तो भी कुछ नहीं कर पाऊगे इसमें games चलते है इसमें GTA खेल सकते हो high-end games तो ज्यादा high-end नहीं लेकिन बहुत अच्छे वाले game इससे खेल सकते हो इसे stream कर सकते हो ओफिस के सारे काम हो जाएगे बैटरी life perfect है इसकी screen बढ़ी है इसकी क्या नहीं है इसमें 35,000 में क्या नहीं आता पैसे waste क्यों करने उस पे इतने से laptop पे सिर्फ दिखावे के लिए दिखने के लिए आप वीडियो में ये बोल रहे हैं मैं तो सिर्फ macbook इस्तेमाल करता हूँ आप सिर्फ macbook इस्तेमाल करते हैं अगर आप खुद काम कर रहे होते न तो दो रुपे का mobile खरेदने के आउकात नहीं थी आपकी ये आपके family के business की वज़े से है कि आप कितनी सारी चीज़े हैं आपके पास जो ऐसे engineering बहुत अच्छा पेशा है लेकिन इसमें बहुत सारे गधे भी आ जाते एक गधा हमें YouTube पर देखने को मिला है माफ करना मिरको गुसा हरा इस वक्त उस इंसान पे कि ऐसे trust तोड़ दिया उसने इतने से पैसो के लिए अब मैं आपको बताओंगा अगर आपके पास 35,000 भी रूपे नहीं है तो क्या करेंगे आप लैप्टॉप चाहिए आपको ये है लैप्टॉप ये थोड़ा पुराना मॉडल है ठीक है ThinkPad ये आपको अभी रीफर्बिष्ट 12,000 में मिल जाएगा कितने में 12,000 में नई बैटरी के साथ और जादा जादा 13,14 में तो मिली जाएगा ये नई बैटरी के साथ इसमें क्या है 4GB RAM है इसमें i5 का प्रोसेसर है इसमें 2.5 GHz का और ये वो वो काम कर सकता है वो जो लैप्टॉप कभी नहीं कर सकता टेस्टिड है ये काफी दिनों से चलता आ रहा है 2010-11 में लाँच हुआ था ये सोचिए ये लैप्टॉप क्या कर सकता है सिर्फ 12,000 में सिर्फ 12,000 रीफर्बिष्ट है ये फैक्ट्री से रीफर्बिष्ट हो क्या आता है जो सेकेंड होते हैं उनको फैक्ट्री से टेस्ट किया जाता है लैप्टॉप को जो ठीक हो जाते हैं सही से काम कर रहे होते हैं उनको वापिस बेच दिया जाता है तो मुझे एक बात बताओ इस laptop में क्या कमी है क्या कमी है इसमें इंटल का ग्राफिक से इसमें और वो वो गेम प्ले कर देगा वो वाला laptop कभी नहीं प्ले कर सकता 35,000 का laptop है वो और दो रती का नहीं है वो ये चीजे हैं आपके सामने बता नहीं थी मुझे मैं भी चलाता हूं laptop मुझे पता है किस तरह के क्या laptop है तो आपके सामने अब चीज है अब खुद जा के इसकी वीडियो को देखिए वो एक paid review है paid review कैसा होता है मैंने आपको बता दिया और जो बड़ी-बड़ी लोग बाते करते हैं वो भी आपको loot रहे हैं चोर हैं वो तो मैंने आपको बता दिया अब review हम भी करते हैं लेकिन हमें जो चीज ठीक लगती है वो बताते हैं खराब लगती हैं वो भी बताते हैं सिर्फ अच्छी चीजे नहीं बताते हैं ये इंसान दूसरे लोगों को नीचे गिरा कर अपने लिए competition खतम करता है और अब ये सामने पकड़ा गया खुद आप देख लिए आप कितने लोगों ने laptop खरीदा है वो पैसे गए आपके refund ले सकते हो तो ले लो मेरा मन नहीं करता है बोलने का लेकिन यार ऐसे देखके मेरे को बहुत गुस्सा आता है अब देखो आप decide करो आपको क्या करना है आपको समझ आ गई होंगी बाते मेरी बाती ठीक लगी तो अच्छी बात है मेरा नया तो नहीं है मैं तो बहुत पहले से बात आपको बताने कोशिश कर रहा हूँ मेरे को कोई फर्क नहीं पढ़ता आप क्या बोलते है मैं उन लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ जिनको यह जानना जरूरी है जिनको जाना जरूर ही नहीं है, वो गाली बकेंगे, मेरेको कोई फर्क नहीं पड़ता, आपकी 4-5 लाइनों की गाली मैं पड़ता भी नहीं हूँ, अब मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, बहुत गाली है सुनिये जिंदगी में, तो मैं mentally बहुत स्ट्रॉंग हो चुका हू और अब आपको डिसाइड करना है कि क्या ठीक है, मैं विलता हूँ आपसे गली वीडियो में, थैंक यू सो मच, एंड गुडबाई